हेलो एवरीवन तो क्या हाल चाल है आपके? आई होप आप सब सही होंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं कि मैं इंडिया से cyprus कैसे आया और क्या क्या उसका process रहा, कितना टाइम लगा और किस तरीके से मैं cyprus जो है वो इंडिया से मूव हुआ। तो मैं cyprus आया, मेरा एक दोस्त यहाँ पे काम करता है, मेरा कॉलेज फ्रेंड है, तो उसके थ्रू मैं cyprus आया। एक दिन उसका मुझे कॉल आया कि यार नरेंद्र तू आएगा, तो मैंने कहा ठीक है मैं आ जाऊँगा। तो उसने मेरा process स्टार्ट किया, जो कि process में अराउंड लग गया दो से तीन महीने लग गए थे। तो उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए और क्या क्या स्टेप बाय स्टेप क्या क्या process मैंने किए हैं, तो वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता। आप में से जो भी मेरे चैनल पे नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि कई लोग मेरा चैनल देखते हैं लेकिन वो लोग सब्सक्राइब उन्होंने नहीं किया है अभी। तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो आप बनाता रहूँ वो आप तक पहुँच। जो कि फर्स्ट स्टेप होता है वो है आपका पीसीसी का। पहले आपको जो है वो पीसीसी अप्लाई करना पड़ता है पासपोर्ट ऑफिस से, तो आपको पीसीसी अप्लाई करना पड़ेगा। तो पीसीसी का सेम process होता है जैसे कि आपका पासपोर्ट का process होता है। आपको पहले अपॉइंटमेंट लेनी होती है, फिर पासपोर्ट ऑफिस जाना होता है। पासपोर्ट ऑफिस जाने के बाद जो है आपका इंक्वायरीज आती है। इंक्वायरी आने के बाद आपको पुलिस वेरिफिकेशन जो है सर्टिफिकेट वो आपका मिल जाता है। तो जिन लोगों ने पीसीसी पहले किसी कंट्रीज़ के लिए करवाई है तो उनको पता है कि पीसीसी क्या होता है, और जिन लोगों ने नहीं करवाई है इन फ्यूचर अगर उनको करवाना होगा तो सेम उसका process जैसे पासपोर्ट का होता है उनका process वैसे। और सेकंड जो आपका रहेगा, सेकंड रहेगा आपका मेडिकल। मेडिकल में आपका जो भी आपको स्पॉन्सर कर रहा है या जो भी आपको अप्रोच कर रहा है बाहर के लिए, जैसे कि मुझे बुलाया गया था, तो कुछ रिपोर्ट्स होती हैं जिनका हमें रिपोर्ट लेनी होती है, जिनका मेडिकल करवाना है, जिसमें कि मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ कि उसमें आपका ब्लड टेस्ट होते हैं, एक्सरे होता है, ठीक है, ये चीज़ें आपकी होती हैं उसमें। तो वो मेडिकल हमें करवाना पड़ता है, वो अटेस्ट करवा के एक सर्टिफिकेट बनवा के, तो वो हमें भेजना होता है पीसीसी के साथ। पीसीसी, मेडिकल और आपके सर्टिफिकेट ये आते हैं फिर आपके दिल्ली। फिर दिल्ली से इन पे स्टैम्प लगती है। स्टैम्प लगने के बाद फिर ये वहाँ से या तो आप खुद कुरियर कर सकते हैं या तो फिर वहाँ पे कुछ लोग होते हैं जिनके थ्रू आप करवा सकते हैं ये काम। तो उसके बाद ये बाई कुरियर आपको भेजना पड़ता है जिस भी कंट्रीज़ के लिए आप अप्लाई करते हो। जैसे मैंने यहाँ के लिए अप्लाई किया था cyprus के लिए, तो मुझे cyprus को बाई कुरियर भेजना पड़ा। तो उसमें अराउंड आपका हफ्ता एक लग जाता है, एक हफ्ता तक आपका लग जाता है। उसके बाद वो डॉक्यूमेंट्स यहाँ से वेरीफाई होते हैं और फिर आपका process यहाँ से स्टार्ट होता है। इसके बाद आपका जब आपका डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे पहुँच जाते हैं उसके बाद आपका process जो है वो स्टार्ट होता है। तब से आप जो है अपने डे काउंट कर सकते हैं कि आपको कितना टाइम process में लगा।
तो ये सब होने के बाद after one to two month मुझे कंपनी की तरफ से एक मेल रिसीव हुआ जिसमें कि मेरा वीज़ा जो कि थ्री मंथ के लिए होता है, जिसे विजिट वीज़ा बोलते हैं। तो कंपनी पहले तीन महीने का आपको वीज़ा देती है, ठीक है। वीज़ा आपका बाय मेल आता है, उसके बाद आपकी टिकट जो है वो आपको बाय मेल आती है। तो उसके बाद आप सीधा वहाँ से और जहाँ पे आपकी कंपनी है cyprus में, आपको वहाँ आना। आप जब cyprus पहुँच गए हैं तो फिर यहाँ पे आपका दोबारा से मेडिकल होता है, आपका दोबारा से मेडिकल होता है, सेम वही यहाँ पे आपका सारे टेस्ट किए जाते हैं। सारे टेस्ट करने के बाद ब्लड हो गया, एक्सरे हो गया, एवरीथिंग, सारे टेस्ट यहाँ पे किए जाते हैं। और आप जिस कंपनी में काम कर रहे हैं वहाँ पे आप कंटिन्यू काम कर रहे होते हैं एक से दो मंथ। उसके बाद फिर आपका वीज़ा का जो है वो process स्टार्ट होता है। एक से या दो, दो महीने के बाद आपको जाना होता है फिर इमिग्रेशन ऑफिस में, जहाँ से आपका जो है वो वीज़ा स्टार्ट होता है। वहाँ पे आपकी फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक होती हैं और साइन वगैरह होते हैं। उसके बाद आपका जो है एक कार्ड बनता है, वो आपका कार्ड बन जाता है। जैसे कि हमारा बन गया है, लेकिन अभी वो कार्ड मिलता है तीन महीने के बाद। तो अभी हमें अराउंड वन मंथ हो रहा है, तो अभी हमें वो कार्ड नहीं मिला है, ठीक है। बट हमारा यहाँ से लेके एक महीने, एक साल का वीज़ा जो है वो, तो ये सारा process होता है। और कंपनी आपको एकोमोडेशन देती है, एकोमोडेशन वगैरह सब कुछ कंपनी का होता है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरा एकोमोडेशन है, ठीक है। इसका भी मैं आपको एक दिन राउंड करवाऊंगा कि एकोमोडेशन हमें कैसा मिला है और क्या-क्या यहाँ पे है। तो cyprus में जो है हम आया नापा में है। इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा कि आपको cyprus में कौन सी जगह आपके लिए बेस्ट जॉब रहेगी, आपको कौन सी जगह पे बेस्ट जॉब करना पड़ेगा और आपकी सैलरी स्टार्टिंग कितनी होनी चाहिए कि आपको यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है। तो इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जाके लाल बटन पे जाके सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। तब तक के लिए।